चित्रा कुछ घबराते हुए कहती है ये निशान ये निशान तो वही है इस निशान को यहाँ पर नहीं होना चाहिए यहाँ पर क्या इसी कहीं पर भी नहीं होना चाहिए वरना इससे मुझे वो भक्षानर इतना कहकर चित्रा खुद चुप हो जाती है चितरा उस निशान को देखते हुए गुस्से के साथ नामे अपना सिर हिलाते हुए कहती है नहीं नहीं, मैं इस निशान को यहाँ पर नहीं रहने तूँगी, मिटा दूँगी इसे मैं नहीं चाहती कि वो भक्षानर इतना केकर चित्रा तुरंट ताबूत के नस्दीक जाती है अपने हाथ ताबूत पर रखती है उसकी तीन लंबे नुकीले पैने नाखोन जो की बचे हुए थे उनसे चित्रा उस निशान को खरूशने लग जाती है उस निशान को मिटाने लग जाती है जैसे चित्रा उस ताबूत पर खरोशना शुरू करती है उस जगह में से चिंगारी निकलने लग जाती है चित्रा गुस्से के साथ उस निशान को खरोशते रहती है जब यूग चित्रा को वो पाचवा निशान ताबूत पर से मिटाते हुए देखता है तो उसे याद आता है कि जब उसे ताबूत मिला था तो उसे भी यही लगा था कि किसी ने ताबूत पर से पाचवा निशान जान बूझ कर मिटाय था पर उसे ये नहीं पता था कि ताबूत पर से वो निशान मिटा है किसने था यूग मन में सोचने लग जाता है अब मेरी समझ में आ रहा है कि ताबूत पर से जिसने वो पांचवा निशान मिटा है था वो कोई और नहीं बलकि माही थी पर मा ये निशान मिटा क्यों रही है आखिर ऐसा किये इस पाचवी निशान में इसका मतलब क्या है युग फिर से आसु की बूंद के अंदर देखने लग जाता है और देखता है कि चित्रा गुस्से के साथ उस निशान को ताबूत पर से मिटाने में लगी हुई थी जहां एक तरफ चित्रा उस निशान को मिटाने में लगी हुई थी वहीं दूसरी तरफ गृव्यार्ट कोठी में मौजूद काले साई को उस चीज का एसास होने लग जाता है कि कोई ताबूत के साथ कुछ कर रहा है उसे एसास होता भी कैसे रही आखिर वो ताबूत उसी के धुए और शक्ती स्त्रोथ बॉट फ्लाई से जो बना हुआ था काले साई के अंदर एक तरफ मचने लग जाती है उसका जी मचलने लग जाता है काले साई गुसे के साथ खुद से कहता है कोई मेरे ताबूत के साथ कुछ कर रहा है पर वो कौन है किसके इतनी मजाल हुई जो मेरे ताबूत को छुए अगले पल काला साय अपनी आखे बंद कर लेता है कुछ देर बाद जब काला साय अपनी आखे खोलता है तो उसके अंदर का गुस्सा और जादा बढ़ जाता है काला साय कहता है मैं कुछ देख क्यों नहीं पा रहा हूँ ये क्या हो गया है मेरी शक्ती को मैं पता क्यों नहीं लगा पारा हूँ कि मेरे ताबुत के पास कौन है कौन है वो जो मेरे खिलाव जा रहा है मैं उसे छोड़ूँगा नहीं मसल कर रख दूगा इतना खेकर काला साया ग्रेवियार्ट कोटी से बाहर निकलने लग जाता है जैसे ही लूसी की नजर काला साया पर पढ़ती है वो जाड़ियों के पीछे छुप जाती है जब काला साया ग्रेवियार्ट कोटी की सीमा के बाहर अपना कदम रखता है उसे एक करिंट का छटका सा लगता है और वो धढ़ाम से जमीन पर जाकर गिर जाता है काला साया गुसे से भनकते हुए कहता है वहाँ आखिर क्या था? मुझे ये जटका क्यों लगा? इतना केकर काला साया फिर से खड़ा होता है और आगी बढ़ने लग जाता है पर जैसे ही वो चित्रा की द्वारा बनाए हुए चक्र के पार जाने की कोशिश करता है पर उसे तब भी कुछ नज़र नहीं आता है उसे सब चीजी नॉर्मल ही लग रही थी काला साया उस पूरी जग़ा को देखते हुए मनी मन कोई सा मंत्र बढ़ बढ़ाने लग जाता है जैसे ही वो मंत्र पढ़ कर खत्म करता है ग्रेव्यार्ट कोठी के चारो तरफ चित्रा ने जो चक्र बनाय था वो चक्र दिवार का रूप ले लेता है वो दिवार हरी रोश्नी में चमकने लग गई थी काला साया उस हरी रोश्नी से बनी हुई दिवार की आरपार आसानी से देख पा रहा था वो हरी रोश्णी से बनी हुई दिवार साथ हिस्सों में बटी हुई थी जब कालस आया उस हरी रोश्णी से भरी हुई दिवार को देखता है तो उसकी आँखें खुले की खुले रह जाती है पहले तो वो बस उस दिवार को एक टक देखते ही रह जाता है कुछ बोली नहीं पाता है पर जब कालसाया उस हरी दिवार को साथ हिस्सों में बटा हुआ देखता है तो वो समझ जाता है कि वो सब्तम चक्र था जिसमें से एक चक्र इस वक्त उसके सामने था काला साया उस दिवार को उपर से लेकर नीचे तक देखते हुए हैरानी के साथ कहता है ये तो सब्तम चक्र है इसे किस ने बना दिया काला साया उस चक्र को बड़े गौर से देखते हुए कहता है ये सब्तम चक्र तो डायन ही बना सकती है पर इसे किस डायन ने बना दिया वो भी ड्रेवियार्ट कोटी के बाहर जहां पर मैं रहता हूँ कौन सी ऐसी डायन आगी जो मेरा रास्ता रोखना चाती है काला साया सोचने लग जाता है कि कौन उसके खिलाव जा सकता है तब उसके दिमाग में कुछ आता है और अगली पल वो हर बड़ा हट के साथ बोल पड़ता है कहीं वो डायन वो भगोरी चित्रा तो नहीं काला साया हां मैं अपना सिर हिलाते हुए कहता है हाँ वो डायन वो भगोरी चित्रा ही होगी वो डायन बनकर लोट आई है अच्छा हुआ वो लोट आई अब मैं उसे छोड़ूँगा नहीं उसे क्या लगता है कि ये सब्तम चक्र बना कर वो मुझे रोक सकती है बिल्कुल नहीं वो जानती नहीं मैं कौन हूँ मैं भक्षानर हूँ जिसे यक्षनी तक खत्म नहीं कर पाई थी वो मुझे क्या रोकेगी अगले पल कालसा एक टक नजर से उस हरी दिवार को देखने लग जाता है वो अपने दोनों हाथ उस दिवार की तरफ करता है और देखते ही देखते उसके हाथ में से धुआ और कई सारे बोर्ट फ्लाई एक साथ निकलने लग जाते ही है जो सीधी जाकर दिवार से टकराने लग जाते है इस तरफ पंचम गाओं में चित्रा ने ताबूत पर बना पाचवा निशान मिटा दिया था और वो चोथा निशान मिटाने के लिए उस तरफ अपने हाथ बढ़ाने लग गई थी पर उसी वक्त उसे भी एहसास हो जाता है कि कोई उसके बनाए सब्तम चक्र को तोड़ने की कोशिश कर रहा था वो अच्छे से जानती थी कि वो कौन हो सकता है जो उसके सब्तम चक्र को तोड़ने की कोशिश कर सकता है चित्रा अपनी आँखे बंद करते हुए कहती है मुझे बताओ लुसी वो भक्षानर क्या कर रहा है कहाँ पर इस वक्त हो जैसे ही चित्रा खुद से ये बात करती है उसे वो सब दिखने लग जाता है जो इस वक्त लुसी देख रहे थी लुसी चाड़ियों के पीछे ही चुपे हुई थी और भक्षानर को सब्तम चक्र को तोड़ते हुए देख रहे थी चित्रा को भी यही पूरा दृश्य दिखने लग जाता है चितरा खुद से कहती है मुझे लगा ही था कि जरूर ये भक्षानरी होगा जो मेरा बनाय हुआ सब्तम चक्र तोड़ रहा है पर मुझे ये नहीं लगा था कि इसे इतनी जल्दी मेरे बनाय हुए चक्र के बारे में पता चल जाएगा इसे क्या लगता है ये मेरे बनाय हुए सब्तम चक्र को आसानी से तोड़ देगा मैं भी देखती हूँ कैसे तोड़ पाता है ये मेरे चक्र को ये जानता नहीं ये चक्र नहीं मा चक्र है इसने तो मुझे चक्र व्यों में फजाय था पर मैंने इसे सब्तम चक्र में फजाय है वो सब्तम चक्र जिसकी साथ पड़ते हैं इतनी आसानी से ये इन पड़तों को नहीं तोड़ पाएगा इस तरफ काले साय ने अपनी पूरी ताकत लगा दी थी उस सब्तम चक्र को तोड़ने में उस हरी दिवार के अंदर छेद होने लग गया था वो बोड़ फ्लै जो मांस खाते हैं वो सहरी रोशनी से बनी दिवार को खाने लग गय थे उसकी रोशनी को कम करने लग गय थे देखते ही देखते ही वो हरी दिवार के अंदर काले काले छेद बढ़ने लग गय थे जैसे भक्षानर का काला धुआ उस दिवार के अंदर समा रहा हो चित्रा खबराने लग गई थी क्योंकि वो समझ गई थी कि उसके जरीए बनाये हुआ ये पहला चक्र कमजोर पढ़ने लगया था कुछी पल में वो हरी दिवार पूरी तरह काली बढ़ जाती है जैसे ही वो दिवार पूरी तरह काली होती है वो धराम से तूट जाती है जैसे ही वो तूटती है चित्रा का काला बाल जमीन के थोड़े अंदर खुसता है और एक काटेदार बेल के रूप में परिवर्तित हो जाता है यही वो बेल था जो बाद में युग को बास की खेती करते वक दिखाई दी थी जिसे युग वहाँ से हटा नहीं पाय था भक्षानर ने पहला चक्र तो तोड़ दिया था पर उसकी ताकत कुछ कम हो गई थी और वो खुद में कमजोरी महसूस करने लग गया था उसका शरीर जो की धुए से बना हुआ था वो पहले से पतला हो गया था पर जोश में होने के कारण वो सब कुछ भूल गया था भक्षानर पहला चक्र तोड़ने के बाद अपनी शक्तियों पर घमन करते हुए कहता है कहा था ना मेरे सामने कोई नहीं डिक सकता जब यक्षुनी नहीं डिक पाई तो ये चक्र क्या चीज है भक्षानर अपना एक कदम अपने आगे बढ़ाते हुए कहता है मुझे पता है चित्रा इस वक्त तु पंचिम गाओं के अंदर ही है अनुराग के ताबूत के पास तु वही पर हूँ, मैं वही पर आ रहा हूँ आज मैं तेरा खेल हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दूँगा आज तेरी कहानी का दी एंड होने वाला है इतना कहकर भक्षानर तेजी के साथ अपने कदम आगे बढ़ाने लग जाता है उसके आगे बढ़ते ही लूसी भी छुपते हुए उसके पीछे जाने लग जाती है ताकि चित्रा देख सके कि वहाँ पर क्या चल रहा था इस तरफ पंचिमगाओं में चित्रा की घबराहट और ज्यादा बढ़ गई थी उसकी घबराहट देख देख डर का रूप लेने लग गई थी चित्रा खुद से बात करते हुए कहती है ये क्या? इस भक्षानर ने तो पहला चक्र तोड़ दिया ये कैसे हो सकता है? वो इतनी आसानी से मेरा बनाय हुआ चक्र कैसे तोड़ सकता है? अकर वो सारे चक्र तोड़ कर मेरे पास पहुच गया तो मैं क्या करूँगी? कैसे सामना करूँगी उसका? चित्रा डरने लग जाती है डर के कारण उसका बदन पसीने से भीगने लग जाता है चित्रा डरी रही थी कि तब ही उसके अंदर मन से एक आवास आती है ये तो क्या कर रही है चित्रा? भूल मत तू अब एक आम औरत नहीं है चो डरती रहे तू एक डायन है और डायने डरती रही है बलकि डराती है अभी तो उस भक्षानर ने बस एक चक्र तोड़ा है भूल मत छे चक्र और बचे हुए है अपने बनायोगे चक्र पर भरोसा रग वो भक्षानर कभी तेरे पास नहीं पहुच पाएगा अपने अंतरमन की बाते सुनकर चित्रा का डर मिटने लग जाता है वो विश्वास से भरूपती है और एक नए होसले के साथ बोल पड़ती है अगर वो भक्षानर मेरे पास आभी जाये तो मैं उससे डरती नहीं मैं दिखा दूँगी कि मैं भी एक डाइन की वश्च जो इतना कहकर चित्रा फिर अपनी आखे बंद कर लेती है चित्रां के बंद करकी मनी मन मंत्रों का जाब करने लग जाती है ताकि अपने बनाय हुए चक्र को शक्तिया दे सके उन्हें और मजबूत कर सके इस तरफ भक्षानर पंचिम गाउं पहुचने से पहली बंगला मुडा गाउं की सीमा के अंदर ही रुख जाता है तोड़ने की कोशिश करने लग जाता है जिस तरह उसने पहला चक्र तोड़ा था पर इस पार चित्रा उस दूसरे चक्र को मजबूत बनाय रखने के लिए मंत्रों का जाब कर रही थी जिस कारण भक्षानर को उस दिवार को तोड़ने में काफी मशक्खत करने पड़ रही थी इस पार बस वो दूसरा चक्र कमजोर नहीं पड़ रहा था बलकि भक्षानर भी कमजोर पड़ने लग गया था उसका शरीर जिस धुए से बना हुआ था वो दुआ उसके शरीर में से कम होते जा रहा था जो कि इस बात की तरफ इशारा कर रहा था उसके धुएसे बनी शरीर का आकार बदलने लग गयाथा जहां काले साय का शरीर हटा कटा था वो पतले दूबले शरीर में बदल जाता है पर वो काला साया तब भी नहीं रुखता है वो अपनी पूरी चान लगा कर उस दीवार को तोड़ने में लगा रहता है और देखते ही देखते वो उस दूसरे चक्र को भी तोड़ देता है जैसे ही काला साया उस दूसरे चक्र को तोड़ता है कालसाया गुस्से के साथ खुद से कहता है इतना कहकर कालसाया फिर अपने कदम आगी बढ़ाने लग जाता है दूसरा चक्र तोटने के बाद चित्रा घबरातू जाती है पर इस बार वो डरती नहीं है क्योंकि वो ये बात अच्छे से जानती थी कि अगर उसका दूसरा चक्र टूटा तो इस बार कहीं न कहीं वो काला साय भी जरूर कमजोर हुआ था चित्रा अक्रोश के साथ खुद से कहती है पहले मेरे सब्तम चक्र को तो तोड़ कर दिखा भक्षानर फिर मेरे पास आना काला साय तीसरे चक्र के पास भी पहुँच जाता है जो कहीं और नहीं बलकि पंचिब गाउं की सीमा के बाहर बना हुआ था भक्षानर उस चक्र को भी तोड़ने लग जाता है उसके हाथ से फिर धुआ और बॉट फ्लाई निकलते ही और हरी रोश्टी से बनी दिवार में जाकर टकराने लग जाते हैं पर इस पर धुए और बॉट फ्लाई की तादाद कम हो चुकी थी वो कुछ ही बच्चे थे चित्रा ने भी इस तरफ चक्र को और मजबूत करने के लिए फिर से मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया था काला साय अपनी ताकत के साथ उस दिवार को तोड़ने में लगाई हुआ था कि तब ही उसके हाथ में से जो धुआ और बॉट फ्लाई निकल रहे थे वो निकलने बंद हो जाते है ये देखकर वो काला साय है हैरान रह जाता है काला साय परेशान होते हुए खुद से कहता है ये मेरी शक्तियों को क्या हुआ? ही काम क्यों नहीं कर रही है? काला साय फिर अपने हाथ में से धुआ और बॉट फ्लाई निकलने की कोशिश करता है पर इस पार भी कुछ नहीं होता है जब कई कोशिश करने की बाद भी कुछ नहीं होता है तो काला साय खुद उस दिवार के पास जाता है और अपने मुक्य मार कर उस दिवार को तोड़ने की कोशिश करने लग जाता है काना साया बहुत कोशिश करता है पर इस बार वो उस धीसरे चक्र को जरा सा भी नुकसान ने पहुचा पाये था बलकि खुद कमजोर होने लग गया था कि उसका शरीर जो धुए से बना हुआ था वो मिटने लग गया था वो समझ गया था कि अगर इसी तरह उपनी शक्ती का अभ्योग करते रहता तो वो मिट जाएगा कानसाया हार मान लेता है और दिवार को तोड़ने की कोशिश बंद कर देता है कानसाया उस दिवार को उपर से लेकर नीचे तक देखते हुए कहता है मुझे पता है चित्रा तू मुझे देख रही है आज तू मैं जा रहा हूँ पर मैं वापस आओगा अपनी शक्तियां बढ़ाकर मैं कुछी दिनों में अपनी शक्तियां वापस पालूँगा और तेरे इन सब्तम चक्र को तोड़ कर रख दूँगा जिस वक्त ये सब्तम चक्र तूटेगा तो समझ लेना तेरा अंद भी आ चुका है फिर तुझे मुझसे कोई नहीं बचा पाएगा जिस वक्त ये सब्तम चक्र तूटेगा तो समझ लेना तेरा अंद भी आ चुका है फिर तुझे मुझसे कोई नहीं बचा पाएगा काला साय गुस्से के साथ उस दिवार को एक टक देख दे रहता है और जब उसे एहसास होता है कि अब वो कुछ नहीं कर सकता तो वहाँ से जाने लग जाता है इस तरफ पंचिम गाओं के अंदर चित्रा मुस्कुराय जा रही थी खुद अपनी जीत का चश्ण मना रही थी चित्रा को पहली बार अपने डायन होने पर अभिमान होने लग गया था वरना आज तक बस उसने जिल्लत ही छेली थी हमेशा कुछ ना कुछ खोया था पहले अपने माता पिता को और फिर अपने पती बेटे को सिर्फ और सिर्फ डायन होने की बज़ा से चित्रा मुस्कुराहट के साथ खुद से बात करते हुए कहती है मैंने डायन बनकर एकदम सही फैसला लिया है आखिरकार इतने महीनों की मेहनत करने के बाद मैंने उस भक्षानर को एक छोटी सी जगा में सिमट कर रहने के लिए मचपूर कर दिया अब वो कभी सब्तम चक्र को तोड़ नहीं पाएगा और अगर उसने तोड़ने की कोशिश भी करी तो वो आज जानी गया होगा कि उसका हश्र क्या होगा अभी तो उसका शरीर बस वापस धुए में बदला है एक दिन ऐसा आएगा जब वो धुआई नहीं बचेगा और वो अपना शरीर कभी नहीं बना पाएगा देखते ही देखते आसू की बूंद के अंदर फिर से हलचल होने लग जाती है युग को सब कुछ धुनला नजर आने लग जाता है कुछ दिर बाद उसे चित्रा का चेहरा नजर आने लग जाता है युक कुछ सोचतां उससे पहले चितरा युक से बोल पढ़ती है. युक पेटा, जब मैं अपने नाखुनों की आहोती दे रही थी, तब यही सोच रही थी, क्या सब्दम चक्र बनाने के लिए अपने नाखुनों की आहोती दे कर मैं सही कर रही हूँ? पर वो भक्षानर जब उस सब्तम चक्र को तोड़ नहीं पाया तब मैं जान गई थी कि कोई भी आहुती कभी भी खाली नहीं जाती उसका असर जरूर होता है युग बड़े गौर से चित्रा की सारी बाते सुनते रहता है चित्रा फिर युग से बूल पढ़ती है अनुराग के ताबूत के पास ही बैट कर साधनाय करने लग थी चित्रा एक लंबी आह भरते हुए कहती है उस भक्षानर के अंच को एक दिन भी नहीं लगा था वापस से अपनी शक्तियां हासिल करके धुए वाला शरीर बनाने में मुझे तो लगा था कि इस बार जब वो आएगा तो फिर तीसरे और चौते चक्रु को भी तोड़ देगा और मैं कुछ नहीं कर पाऊगी पर उस रात कुछ ऐसा हुआ कि उसके बाद फिर वो भक्षानर कांच का भी ग्रेवियार्ट को ठीके बाहर ही नहीं निकल पाया वो तीन धर्म गुरु जी ने तुमारे बड़े पापा दिलीप ने बुलाया था उन तीन धर्म गुरु ने मिलकर वो कर दिखाया जो नहीं मैं कर पाई नहीं यक्षिनी इतना कहकर चित्रा चुप हो जाती है चित्रा जैसे ही चुप होती है आसो की बूंद के अंदर फिर से हलचल होनी शुरू हो जाती है युग समझ जाता है कि वो फिर से चित्रा की किसी याद में जाने वाला था कुछ देर बात जब जीजस पश्ट होती है तो युग देखता है कि रात का वक्त था लूसी ग्रिव्यार्ट को ठीके साइड में जो पेर थे उस पर चड़ कर बैटी हुई थी ताकि काले साइपर नज़र रख सके उसे चित्रा नहीं काले साइपर फिर से नज़र रखने के लिए कहा था क्योंकि चित्रा काले साइपर की पलपल की खबर जाती थी जानना चाती थी कि वो कब क्या कर रहा है कौन सी शैतानी साज़श की नई तैयारी कर रहा है इस वक्त कालसाया रूम नंबर 666 के अंदर ही ध्यान लगा कर बैठा हुआ था जैसे अपनी शक्तियां बढ़ाने के लिए वो भी कोई साधना कर रहा हूँ अगले पल कालसाया अपनी आँखे खोल लेता है और उपर से लेकर नीचे तक अपने बदन को देखने लग जाता है अपने हाद पैर सीने को छू कर देखने लग जाता है कालसाया अपने बदन को देखते हुए खुद से कहता है मेरा बदन आखिरकार वापस से आकार में आही गया और सर्फ आकार में ही नहीं आया बलकि मुझे मेरी शक्तियां पे वापस मिल गई है उस चित्रा को क्या लगता था कि मुझे सर्फ इंसानों के मांसों और खून पीने बॉटफ्लाय से शक्तियां मिलती है यही मेरे शक्ति स्त्रोथ है नहीं चित्रा मेरा सबसे एहम शक्ति स्त्रोथ तो यह है ग्रेव्यार्ट कोठी इसी से मुझे शक्तियां मिलती है यहीं पर रहकर मैं और जल्दी ठीक होता हूँ लूसी जो भी देख और सुन रही थी वही सब इस वक्त ताबूत के पास मुझूद चित्रा को भी सुनाई दिखाई दे रहा था काला साय खुद से कहता है मेरी शक्तियां वापस आ गई है मैं आ रहा हो चित्रा अब मैं सब्तम चक्र तोड़ कर सीधे तेरे पास ही आऊँगा तुझे तोड़ कर रखने के लिए तो चक्र तो मैं पहले ही तोड़ चुका हूँ आज मैं बाकी के चक्र को भी तोड़ कर रख दोगा इतना कि एकर काला साय अपनी जगापर से उठता है और ग्रेव्याट को ठी से बाहर जाने लग जाता है काला साय ग्रिव्यार्ट कोठी के बाहर निकलनी वाला था कि तब ही वो रुख जाता है इस तरफ चित्रा मनी मन सोचने लग जाती है भक्षानर तू रुख क्यों गया? डर क्या क्या? आजा भक्षानर, मेरे पासा अगर तू तयार या मेरे बनाये चक्रू को तोड़ने के लिए तो मैं भी पूरी तरह तयार हूं तुझे रोकने के लिए इस तरफ भक्षानर ग्रिव्यार्ट कोठी की देहलीज के अंदर ही खड़ा हुआ था उसने गरिवियार बड़ बढाते उबे कहता है ये को अने जो गरिवियार कोटि की तरफ अपने कदम बढ़ा रहे हैं इन्हें ज़रा भी अंदाजा नहीं है ये कोटि नहीं अपनी मौद के पास आ रहे है काले साय को किसी के कदमों की आहट सुनाई दे रही थी उसी आहट को सुनकर वो वहाँ पर रुख गया था बाहर नहीं गया था ग्रेव्याट कोटी के बाहर ही लूसी खड़ी हुई थी और लूसी देख दिये कि काले साय को जिन कदमों की आहर्ट सुनाई दे रही थी वो किसी और की नहीं बल्कि तीन धर्म गुरूँ की थी हिंदु धर्म गुरू ने भगवारं की धोती बैनी हुई थी और जने उधारं का रखा था साथ में उनके हाथ में एक रुद्राक्ष की माला भी थी जिसके अंदर उनका सामान रखा हुआ था उन तीनो धर्म गुरूँ के साथ ही दिलीप और बलुका का भी चल रहे थे वे पाचों लोग अभी ग्रेव्यार्ट कोटी तक पहुचे ही थे कि तभी तीनों धर्म गुरु वहीं पर रुख जाते हैं अपने कदम आगे नहीं बढ़ाते हैं दिलीप तुरंथ पूच पढ़ता है क्या हुआ गुरुवर आप तीनों रुख क्यों गए हिंदु धर्म गुरु कहते हैं अब तुम्हारे जाने का वक्त हो गया दिलीप तुम जा सकते हो दिलीप हिचक चाते हुए कहता है पर गुरुवर मैं आप तीनों को यहां दिलीप अपनी बात पूरी करता हुसे पहले मुस्लिम धर्म गुरु बोल पड़ते है हाँ दिलीप तुम्हारे जाने का वक्त हो गया है तुम जाओ हमारी फिक्र मत करो अल्लाह ताला हमारे साथ है दिलीप घबराते हुए कहता है अब आप तीनों ही मेरा आखरी सहारे गुरुवर आपको नहीं पता उस यक्षिनी ने गाओं में कितना कोरा मचा हुआ है वो डायन हर अमावस्या पूर्णिमा की राद गाओं के एक मर्द को खा जाती है इसाई धर्म गुरु कहते हैं गौड ने हमें सब बता दिया दिली यक्षिनी को कैद करने का तरीका भी तुम उसकी चिंता मत करो अब सब गौड पर छोड़ दो गौड कभी कुछ गलत होते हुए नहीं देख सकते दिलीप कुछ कहने वाला था कि उससे पहले हिंदु धर्म गुरु बोल पड़ते हैं सुबह की पहली किरन के साथ ही वो यक्षिनी यहां इसी ग्रेवियार्ट कोठी में हमेशा हमेशा के लिए कैद हो जाएगी पर याद रखना एक बार कैद करने के बाद तुम फिर कभी ग्रेवियार्ट कोठी को मत खोलना दिलीप हर बड़ाहट के साथ कहता है कभी नहीं कभी नहीं खोलूंगा गुरुवर बस आप एक बार उस यक्षिनी को कैद कर दीजे मुस्लिम धर्मकुरु कहते है अब तुम जाओ दिलीप वक्त निकलते जा रहा है उस यक्षिनी को कैद करने के बाद हम तुमें यही पर मिलेंगी ग्रेवियार्ट कोठी में ताला लगा कर बलू डरते हुए कहता है हाँ मालिक चलिए इस ग्रेवियार्ट कोठी के पास रुखना अपने आपको मनुस्यत से भढ़ना है चलिए मालिक दिलीप हाम में अपना सिर हिलाते हुए कहता है तु सही कहा रहा है बलू हम निकलते हैं अब सुबह ही यहाँ पर आएंगे जब वो यक्षनी कैद हो चुकी होगी अगले ही पल दिलीप और बलू वहाँ से चले जाते हैं और वो तीनों धर्म गुरू ग्रिव्याट कुठी की तरफ फिर से अपने कदम बढ़ाने लग जाते हैं इस तरफ ग्रिव्याट कुठी के अंदर उस काले साय ने अपनी शक्ती से उन पांचों के बीच की सारी बात सुन ली थी काले साय खुद से बड़बडाते हुए कहता है इस डायन चित्रा की वज़े से मैं तो भूली गया था कि ये दिली तीन धर्म गुरों को भेजने वाला है आखिर इनकी वज़े से तो मुझे अनुराग का शरीर वहाँ पंचिम काउं में चुपाना पड़ा और अब उस अनुराग के शरीर पर वो डायन चित्रा कबजा करके बैट गी है पहले इन तीन धर्म गुरों से निपटता हूँ उसके बाद उस चित्रा से निपटोंगा काले साय मुस्कुराते हुए कहता है ये तीनों मोर्ख धर्म गुरों यक्षिणी को कैद करने के लिए आ रहे है पर इन्हें क्या पता यक्षिणी तो इतना कहकर काला साया जोर-जोर से हसने लग जाता है और अगले ही पल वहाँ से ओचल होने लग जाता है इस तरफ वो तीनों धर्म गुरु ग्रेव्याट कोठी की देहलीच के बाहर ही खड़े हुए थे और बड़े गौर से ग्रेव्याट कोठी को देखे जा रहे थे ऐसा लग रहा था जैसे ग्रेव्याट कोठी को बाहर से देखने से ही उन तीनों को कुछ मैसूस हो रहा हो जिस कारण वो तीनों दर्वाजे पर ही रुख गए थे मुस्लिम धर्म गुरु कहते हैं वो यही है, मैं उसे मैसूस कर सकता हूँ हिंदु धर्म गुरु कहते हैं मुझे भी यहाँ पर नकारात्मक शक्ती मैसूस हो रही है इसाई धर्म गुरु कहते हैं, मैं भी उसे महसूस कर सकता हूँ वो तीनों धर्म गुरु एक दूसरे को देखते हैं और अगली पल एक साथ ग्रिव्याट कुठी के अंदर खुश जाते हैं जैसे ही वो तीनों ग्रिव्यार्ट को ठीके अंदर कदम रखते हैं, उन्हें और जादा नकरात्मक शक्ती का एहसास होने लग जाता है। पर उन्हें कहीं भी कुछ हलचल होती हुई नजर नहीं आती है। और वो तीनों ही हॉल में ही अलग-अलग दिशा में जाते हुए यक्षिनी को ढूनने लग जाते हैं। ग्रेव्यार्ट कुठी में एक अजीब सा सन्नाटा चाय हुआ था। जिस कारण जरा में कोई हलचल होती थी तो वो आहट बुंचने लग जाती थी। वो तीनों धर्म गुरू नीचे तल पर जितने भी कम रहे थे सब में जा रहे थे और यक्षिनी को तलाश कर रहे थे। तीनों धर्म गुरू ने अपना लॉकेट आगे करके रखा हुआ था। ताकि जैसे ही उसमें मूवमेंट हो तो वो समझ जाए कि यक्षिनी वहाँ पर है। हिंदु धर्म गुरू अपना कदम आगे बढ़ाते हुए कहते हैं। तीनों धर्म गुरू अलग-अलग अन्धेरे कमरे में यक्षिनी की तलाश कर रहे थे। कि तभी उन तीनों के मालाओं में एक साथ हलचल होने लग जाती है उनकी मालाओं हिलने लग जाती है और वो इस हलचल का पीछा करने लग जाते हैं पहले वो माला धीरी-धीरी हिल रहे थी पर वो तेजी के साथ हिलने लग जाती है वो तीनों धर्मगुरू जैसे अपने कद कदम आके बढ़ाते जा रहे थी, उनकी मालाओं में और जादा मूफमेंट होते जा रहा था। उन तीनों ने अपनी नजरे अपनी माला पर ही टिका दी थी, जिस कारण वो अपने आसपास देखी नहीं पा रहे थे। बस माला को हिलते हुए देख उसका पीछा करते जा रहे थे। उन तीनों की मालाओं में इतनी तेज हलचल होने लग जाती है कि जैसे कोई उनकी माला को उन से छीनने की कोशिश कर रहा हो। उन तीनों की माला एक दिश्वा की तरफ एकदम सीधी हो गए थी, वो तीनों धर्म गुरू अपने कदम आगे बढ़ाई रहे थे, कि के पास आकर खड़े हो गए थे, उनकी द्याविये मालाएं उन्हें एक ही दर्वाजे के पास ले आई थी, उस दर्वाजे पर ही एक नमबर प्लेट लगी हुई थी, इसाई दहल्म गुरू प्लेट पढ़ी के नमबर को पढ़ते हुए डर के साथ कहते हैं, रूम नमबर 6 266 ये तो शैतान का नमबर है